दोस्तों, मैं Prakash study में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे UPSI की यानी उत्तर प्रदेश सरकार सब इंस्पेक्टर की परीक्षा में पूछे जाना जाने वाला एक सब्जेक्ट मूल विधि। मूल विधि में हम भारतीय दंड संहिता 1860 अधिनियम के जो भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन हैं हम इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे। आइए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। भारतीय दंड संहिता प्रवर्तन लागू हुई, ये लागू हुई थी आपकी एक जनवरी अठारह सौ बासठ से। भारतीय दंड संहिता का प्रवर्तन एक जनवरी अठारह सौ बासठ से हुआ। यद्यपि अधिनियम को गवर्नर जनरल की अनुमति 6 अक्टूबर 1860 को मिली थी। अगला क्वेश्चन, भारतीय दंड संहिता 1860 की धारा एक संबंधित है। ये संबंधित है आपकी संहिता के नाम और उसके प्रवर्तन की सम विस्तार से। दोस्तों, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करें। और अगर इस वीडियो में आपको कोई गलती नज़र आती है तो हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर अवश्य बताएं। क्वेश्चन नंबर तीन, मेंस रिया से तात्पर्य है। मेंस रिया का तात्पर्य है दुराशय से, दुराशय या अपराध। अपराध के चार आवश्यक तत्व होते हैं, वे कौन कौन से होते हैं आइए जान लेते हैं। नंबर वन, मानव निर्मित अपराध, और नंबर दो, आपराधिक मना स्थिति या दुराशय, और नंबर तीन, आपराधिक कृत्य, और नंबर चार, ऐसे अपराध कृत्य मानव अथवा समाज को क्षति पहुंचाएं। क्वेश्चन नंबर चार, भारतीय दंड संहिता में स्त्री शब्द घोषित है। इसका सही आंसर हो जाएगा जन्मजात बालिका सहित किसी भी आयु की महिला का। यानी भारतीय दंड संहिता की धारा दस के अनुसार स्त्री शब्द किसी भी आयु की मानव नारी का मानव नारी के लिए प्रयोग किया गया है, चाहे वह जन्मजात बालिका हो या किसी भी आयु की महिला हो। अगला क्वेश्चन, भारतीय दंड संहिता में शब्द स्त्री घोषित है। इसका सही आंसर हो जाएगा किसी भी आयु की स्त्री का। यानी अभी हमने ऊपर पढ़ा था किसी भी आयु की स्त्री के लिए हम स्त्री शब्द का प्रयोग कर सकते हैं, चाहे वह बालिका हो चाहे वह सौ साल की महिला हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय दंड संहिता के किस धारा में भारत को परिभाषित किया गया है? इसका सही आंसर हो जाएगा धारा अठारह में।
भारतीय दंड संहिता की धारा 18 में भारत को परिभाषित किया गया है। इसके अनुसार भारत से जम्मू कश्मीर के सिवाय भारत का समस्त राज्य क्षेत्र अभिप्रेरित है। क्वेश्चन नंबर सेवन, सामान्य आशय से संबंधित प्रावधान IPC की किस धारा में दिया गया है? इसका सही आंसर हो जाएगा धारा चौंतीस। सामान्य आशय से संबंधित प्रावधान भारतीय दंड संहिता की धारा चौंतीस में, धारा एक सौ उनचास में सामान्य उद्देश्य और धारा दो सौ सतानवे कब्रिस्तानों के बारे में बताया गया है तथा धारा तीन सौ सोलह में सजीव अजात शिशु की मृत्यु कारित करने से संबंधित है, प्रावधान दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर आठ, भारतीय दंड संहिता की धारा चौंतीस पर प्रसिद्ध वाद है। इसका सही आंसर हो जाएगा बारीन्द्र कुमार घोष बनाम emperor. Question number C, sorry option number C, Barindra Kumar Ghosh बनाम एम्परर का वाद भारतीय दंड संहिता की धारा चौंतीस पर प्रसिद्ध वाद है। क्वेश्चन नंबर नाइन, अपराध की परिभाषा दी गई है। अपराध की परिभाषा ऑप्शन नंबर बी दंड प्रक्रिया संहिता उन्नीस सौ तिहत्तर की धारा दो एन में दी गई है। अपराध की प्रत्यक्ष परिभाषा को दंड प्रक्रिया संहिता की धारा दो एन में दिया गया है। क्वेश्चन नंबर दस, भारतीय दंड संहिता 1860 के अधीन धारा बयालीस में प्रयुक्त स्थानीय विधि कहाँ पर लागू होगी? इसका सही आंसर हो जाएगा भारत के किसी भी विशिष्ट भाग पर। अगला क्वेश्चन, थोड़ा इसके बारे में जान लेते हैं, इसी क्वेश्चन के बारे में। भारतीय दंड संहिता 1860 की धारा बयालीस के अनुसार स्थानीय विधि वह विधि है जो भारत के किसी भी विशिष्ट भाग को ही लागू होती है, किसी भी विशिष्ट भाग पर लागू होती है। क्वेश्चन नंबर दस, भारतीय दंड संहिता के अधीन किस कितने प्रकार के दंडों की व्यवस्था की गई है? ये आपकी की गई है पांच प्रकार के दंडों की व्यवस्था की गई है।
वो कौन कौन से दंडों की व्याख्या की गई है इस इसमें जान लेते हैं। भारतीय दंड संहिता की धारा तिरपन के अनुसार अपराधी इस संहिता के उपबंधों के अधीन जिन दंडों से दंडनीय है वे इस प्रकार हैं। नंबर एक मृत्युदंड और नंबर दो आजीवन कारावास और नंबर तीन तीसरा का दंड है कारावास जो दो भांति का है, वो कौन कौन सा है? नंबर एक कठिन अर्थात कठोर श्रम के साथ और नंबर दो सादा कारावास। चौथा कारावास कौन सा है? चौथा है संपत्ति संपहरण और पांचवा है आपका जुर्माना या अर्थदंड, यानी जुर्माना भी आपके साथ में लग सकता है और दंड भी मिलेगा आपको। क्वेश्चन नंबर बारह, एक जल्लाद जो मृत्युदंड निष्पादित करता है भारतीय दंड संहिता की किस धारा के अंतर्गत अपराधी दायित्व से मुक्त है? यानी जो जल हम किसी भी व्यक्ति की हत्या कर दें या कोई भी व्यक्ति किसी की हत्या कर दे उसके लिए दंड है, तथा जहाँ पर जल्लाद मृत्युदंड देता है उसके लिए कोई भी मृत्युदंड कोई भी दंड उसके लिए नहीं है। दोबारा से क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। एक जल्लाद जो मृत्यु दंड निष्पादित करता है भारतीय दंड संहिता की किस धारा के अंतर्गत आपराधिक दायित्व से मुक्त है? यह है आपका धारा अठहत्तर के। भारतीय दंड संहिता की धारा अठहत्तर के अंतर्गत मृत्युदंड को निष्पादित करने वाले जल्लाद को आपराधिक दायित्व से उन्मुक्त है। धारा अठहत्तर यह उपबंधित करती है कि कोई बात जो न्यायालय के निर्णय आदेश के अनुसरण में की जाए या उसके द्वारा आदिष्ट हो आदि यह उस निर्णय या आदेश के प्रवर्त रहते की जाए आपराधिक नहीं है। क्वेश्चन नंबर तेरह, निम्न में से कौन सा वाद उन्मत्तता के आधार पर प्रतिरक्षा है? आपका सही आंसर हो जाएगा इसमें मैकनोटन का वाद। मैकनोटन 1843 का वाद उन्मुक्तता के आधार पर प्रतिरक्षा से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर चौदह, भारतीय दंड संहिता की कौन सी धारा अनैच्छिक मत्तता के आधार पर प्रतिरक्षा से संबंधित है? इसका सही आंसर हो जाएगा धारा पिचासी से।
भारतीय दंड संहिता की धारा पिचासी में अनैच्छिक मत्तता के आधार पर आपराधिक दायित्व से प्रतिरक्षा बचाव प्राज्ञान है। भारतीय दंड संहिता की धारा चौरासी में विकृत चित्तता के आधार पर बचाव, धारा छियासी से में ऐच्छिक मत्तता तथा धारा सतासी में किसी व्यक्ति की मृत्यु या घोर अपहति करित करने के आशय या संभावना के बिना उसकी सम्मति से किस किए गए कई कार्य आपराधिक विरुद्ध प्रतिरक्षा का प्रावधान है। नेक्स्ट क्वेश्चन पंद्रहवा, निम्नलिखित कार्यों में से किसके द्वारा दुष्प्रेरण का अपराध किया जा सकता है? निम्नलिखित में कार्यों में से किसके द्वारा दुष्प्रेरण का अपराध किया जा सकता है? इसका सही आंसर हो जाएगा षड्यंत्र। भारतीय दंड संहिता की धारा 107 के अधीन दुष्प्रेरण का अपराध तीन तरीकों से किया जा सकता है। नंबर एक, उकसाने द्वारा उकसाने द्वारा और नंबर दो, षड्यंत्र षड्यंत्र द्वारा और नंबर तीन, सहायता द्वारा। अतः षड्यंत्र द्वारा दुष्प्रेरण का अपराध किया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर सोलह, भारतीय दंड संहिता के किस प्रावधान में आपराधिक षड्यंत्र के लिए दंड दिया गया है? इसका सही आंसर हो जाएगा धारा 120 बी में। आपराधिक षड्यंत्र के लिए दंड का प्रावधान भारतीय दंड संहिता की धारा 120 बी में किया गया है, जबकि धारा 120 ए में आपराधिक षड्यंत्र की परिभाषा, धारा 121 ए में भारत सरकार के विरुद्ध युद्ध करने के दंडनीय अपराधों को करने का षड्यंत्र और धारा 124 में राष्ट्रपति, राज्यपाल आदि पर हमला आदि को दंडनीय बनाया गया है। क्वेश्चन नंबर सत्रह, नितेश ने अपने एक प्रकाशित लेख में उत्तर प्रदेश सरकार के विरुद्ध नफरत एवं मानहानि को फैलाया है, उसे निम्न अपराध के लिए दंडनीय किया जा सकता है। आपके लिए चार ऑप्शन है, उसमें से कौन सा आंसर सही होगा? आपका आंसर सही होगा राजद्रोह के लिए। भारतीय दंड संहिता की धारा 124 क राजद्रोह को परिभाषित करती है। जो कोई बोले गए या लिखे गए शब्दों द्वारा या जिसके अनुसार संकेतों द्वारा या दृश्य रूपण द्वारा या अन्यथा भारत में विधि द्वारा स्थापित सरकार के प्रति घृणा या अपमान पैदा करेगा या पैदा करने का प्रयत्न करेगा, अप्रीति प्रदीप्त करेगा या करने का प्रयत्न करेगा, वह आजीवन कारावास में आजीवन कारावास से जिसमें जुर्माना जोड़ा जा सकेगा या जुर्माना से दंडनीय किया जाएगा। जहाँ यह स्पष्टीकरण है कि अप्रीति पद के अंतर्गत अभिव्यक्ति और शत्रुता की समस्त प्रावधान आएंगे, अतः स्पष्ट है कि उपरोक्त दंड दृष्टांत में इस धारा के अंतर्गत नितेश द्वारा किए कार्य राजद्रोह के अपराध के अधीन आता है तथा नितेश इसी अपराध के लिए दंडित किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर अठारह, विधि विरुद्ध जमाव के लिए कम से कम कितने व्यक्ति आवश्यक होते हैं? इसका सही आंसर हो जाएगा पांच व्यक्ति। भारतीय दंड संहिता की धारा 141 में परिभाषित विधि विरुद्ध जमाव के लिए पाँच या पाँच से अधिक व्यक्तियों का होना आवश्यक है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, बलवा के दोषी व्यक्ति को कितने वर्ष के कारावास से दंडित किया जा सकता है? इसका सही आंसर हो जाएगा दो वर्ष के लिए। भारतीय दंड संहिता की धारा एक सौ सैंतालीस के अनुसार जो कोई बलवा भारतीय दंड संहिता की धारा एक सौ सैंतालीस के अनुसार जो कोई बलवा करने का दोषी होगा वह दोनों में से किसी भांति के कारावास से जिसकी अवधि दो वर्ष तक की है या जुर्माना से या दोनों से दंडित किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर बीस, सामान्य उद्देश्य को अग्रसर करने के लिए कम से कम कितने व्यक्ति होने चाहिए? इसका सही आंसर हो जाएगा पांच व्यक्ति। विधि विरुद्ध जमाव हेतु आवश्यक है कि वे पांच या पांच से अधिक व्यक्ति हों, अतः भारतीय दंड संहिता की धारा एक सौ उनचास के अधीन सामान्य उद्देश्य को अग्रसर करने के लिए कम से कम पांच व्यक्ति होने चाहिए।
क्वेश्चन नंबर इक्कीस, राष्ट्रीय अखंडता पर प्रतिकूल प्रभाव डालने वाले प्रभाव डालने वाले लांछन प्रक्षालन का अपवाद भारतीय दंड संहिता की निम्नलिखित किस धारा में किया गया है? इसका सही आंसर हो जाएगा धारा एक सौ तिरपन ख। दोस्तों, आज के लिए हम वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। इस वीडियो में हमें टाइपिंग करने में बहुत सारी गलतियां मिली, इसके लिए हम क्षमा चाहते हैं। अगली वीडियो में हम इसको स्पष्ट करके सही तरीके से लिखकर आपको समझाने की कोशिश करेंगे। तब तक के लिए हम आपसे विदा चाहते हैं। धन्यवाद।